जैश्री राम दोस्तों राम नाम नोका पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है दोस्तों संत बताते हैं कि जैसा संग करोगे वैसा मन पे प्रभाव पढ़ने लगता है जैसे आपने देखा होगा यूं तो कोईले का रंग काला होता है और जो भी उसे छूता है उसको भी काला कर देता है लेकिन जब वही कोईला अगनी का संग करता है तो अगनी में तपकर सुर्ख लाल हो जाता है वो ताप और प्रकाश देने लगता है, कोई उसे छो भी नहीं पाता इसी तरह मानव अपने बुरे कर्मों और अज्ञानता के कारण सदा मोह माया में भटकता रहता है लेकिन परमात्मा की करपा से जब उसके जीवन में संत जन आते हैं तो वे मनुष्य को इश्वर दर्शन करा देते हैं तब जीव जितना संत भगवान का संग करता है उतना ही निखर जाता है महान बन पाता है और तब कोई नकारात्मक आसुरी शक्ती साधक कुछ नहीं बिगाड़ पाती इतिहास में आता है दुर्योधन ने शकुनी का संग करके विनाश को पाया और अरजुन ने कृशन का संग करके विजय को पाया जगत में जिसने भी संतों का संग किया उसने इश्वर को पाया है यह बिल्कुल सत्ते बात है अब विचार करने योगे बात ये है कि आपने किसका संग करना है ये आप सुचिए जीवन आपका निर्णय आपका और कल्यान भी आपका निर्णय आपको करना है कि आपको आत्म बोध के लिए संत सानिध्य पाना है या फिर छल कपट मोहमाया से लिप्त एक साधारण संसारिक जीवन भोगना है। बुद्धी मान को मात्र एक संकेत ही प्रियाप्त है। निसंदेह संसारिक जीवन जीओ परंतु परमेश्वरका हो करके और अध्यात्मिक हो करके वरना वशुवत जीवन तो अनेक जी ही रहे है। दोस्तों आशा करता हूँ यह वीडियो हर साधक के लिए प्रेरक होगा। कृप्या वीडियो को लाइक करें। चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। और कमेंट बॉक्स में जैश्री राम लिखना बिलकुल भी न भूले। धन्यवाद जैश्री राम।